अस्सलामुअलैकुम friends, tasty food with Iqra channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। Rayata तो आपने कई तरीके का खाया होगा, जैसे प्याज का rayata, लौकी का rayata, खीरे का rayata। आज हम एक Special rayata बनाएंगे आपके लिए, बहुत ही टेस्टी बनती है। ये है मिर्च का rayata। इसको बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने आठ से दस हरी मिर्चें ली है, इनको धो करके अच्छे से साफ़ कर लेंगे और बीच से चीरा लगा करके इस तरह से दो टुकड़ों में काट लेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, मिर्च ज़्यादा तीखी वाली नहीं होनी चाहिए। अगर मिर्च ज़्यादा तीखी है तो बीज से बीज निकाल लीजिएगा। अब हम एक तवे में एक टेबल स्पून तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तो राई, जीरा और सौंफ का तड़का लगाएंगे और मिर्च डाल करके दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पर फ्राई करेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और स्वादानुसार नमक। ज़्यादा मसाले का यूज नहीं करना है दोस्तों। और इसको गलाने के लिए थोड़ा सा पानी हम डालेंगे इसमें, बस बिल्कुल थोड़ा सा ही हमें पानी डालना है। और ढक्कन ढककर थोड़ी देर के लिए लगभग दो से तीन मिनट तक हम मिर्चों को पका लेंगे। जब तक मिर्च हमारी पक रही है तब तक हम दही तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने अमूल दही का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो घर की जमाई हुई दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दही में मिलाएंगे एक छोटा चम्मच चीनी, आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर। नमक की जगह आप काले नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे टेस्ट और अधिक बढ़ जाता है। सभी चीज़ों को दही में अच्छे से मिक्स करने के बाद हम मिर्च को दही में मिला देंगे। मिर्च भी यहाँ रेडी है। अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिलाएंगे। अभी ये rayata रेडी नहीं है दोस्तों, इसके ऊपर हम एक प्यारा सा तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए हमने लिया है एक छोटा चम्मच सरसों का तेल। इसमें हींग और जीरे का तड़का लगाएंगे। साथ में डालेंगे एक छोटी सी Hari mirch और आधा छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इससे बहुत ही प्यारा सा कलर आता है रायते में। ये ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हैं। और रायते के ऊपर हम डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी rayata बनकर तैयार होता है। इस तरीके से बनाइए, बहुत ही टेस्टी rayata बनके तैयार होता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिए। अगर हमारी recipe आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। दुआओं में याद रखिए। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।